हेलो फ्रेंड्स, मैं सीमा मलकानिया, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये छोटा सा डिज़ाइन और ये बेबी स्वेटर में तो बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसको जेंट्स स्वेटर में भी डाल सकते हैं और कार्डिगन में भी अपने अपने कार्डिगन या अपने लिए जैकेट बना रहे हैं उसमें भी आप डाल सकते हैं और इसको और भी किसी भी शॉल स्टॉल में भी आप इसको ऐड कर सकते हैं। बहुत ही प्यारा है और छोटा सा है और बहुत ज़्यादा ईजी है इसको बनाना। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं इसको। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। तो आइए फ्रेंड्स शुरू करें। तो फ्रेंड्स इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल में फंदे चाहिए। तो यहाँ पर मैंने चार के मल्टीपल में फंदे डाल लिए हैं और तीन फंदे मैंने यहाँ पे एक्स्ट्रा रखे हैं। तो सबसे पहले आप बॉर्डर बना लें पूरा अपना, फिर उसके बाद आप एक सीधी सिलाई बना के आप उल्टी साइड पे इसको आ जाएं, क्योंकि ये डिज़ाइन जो है ना रॉन्ग साइड से स्टार्ट होगा, उल्टी साइड से ये डिज़ाइन जो है स्टार्ट होगा। तो मैं भी यहाँ पर सीधी साइड से सिलाई एक बुनने के बाद ऐसे सैंपल है छोटा सा, तो ये रॉन्ग साइड पे हूँ, इसकी उल्टी साइड पे हूँ। तो यहाँ पर देखिए हमने अब क्या करना है, ये हमारा पहला फंदा है, इसको आप बुन भी सकते हैं और इस फंदे को आप स्लिप भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर इस फंदे को बुन रही हूँ सीधा, धागा पीछे रखेंगे और यहाँ पर हम तीन फंदे जो हैं वो सीधे बुनेंगे। तो ये दो हो गए और ये तीन। उसके बाद धागे को अपनी तरफ को करेंगे और यहाँ पर इस फंदे को हम स्लिप करेंगे, धागा अपनी तरफ करेंगे और तीन के बाद हम एक फंदा स्लिप करेंगे। उसके बाद धागे को अपनी साइड ही रखेंगे और अगला एक फंदा जो है ऐसे सीधा बुनेंगे। लेकिन ये जो धागा है ना, इस फंदे के ऊपर से ऐसे जाना चाहिए, इस तरह से। ये जाली नहीं बनेगी पर ये इसके ऊपर से जाना चाहिए जो हमने स्लिप किया। तो उसके बाद ये दो फंदे और हम सीधे बुन लेंगे इस तरह से। ये तीन फंदे फिर से हमने सीधे बुने। अब हम धागे को फिर अपनी तरफ करेंगे और एक फंदा फिर से स्लिप करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर ये इस धागे को अपनी साइड ही रखेंगे और फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे। तो ये धागा जो है ना, ये ऐसे बुनना है आपने, ये धागा इस फंदे के ऊपर से निकलना चाहिए जो हमने स्लिप किया। उसके बाद दो फंदे और यहाँ पर हम सीधे बुन लेंगे। एक हो गया और ये दो, यानी एक फंदे को हमने स्लिप किया, तीन फंदे हमने सीधे बुने। अब हम फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे और ये एक फंदा स्लिप करेंगे, फिर तीन फंदे सीधे बुनेंगे। ये डिजाइन की पहली सिलाई है फ्रेंड्स। ये दो और ये तीन, और यहाँ पर फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे और आगे तीन फंदे फिर से सीधे बुनेंगे। ये देखिए, इस फंदे को हमने, धागे को हमने उस फंदे के ऊपर से क्रॉस करना है जिस फंदे को हमने यहाँ पर स्लिप किया। उसके बाद आ जाते हैं इसकी सीधी साइड पे।
तो सीधी साइड पे यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स हम, हमने कैसे बुनना है। आगे देखिए हम हम इसकी सीधी साइड पे हैं, राइट साइड पे हैं और अब हमने इसको कैसे बुनना है। देखिए यहाँ पर ये पहले फंदे को हमने स्लिप किया, पर्ल वाइज स्लिप करना है इसको और दो फंदे यहाँ पर हम उल्टे बुनेंगे, एक दो। अब हमने देखिए ये जो फंदा यहाँ पे स्लिप किया था ना, इसके ऊपर से धागा निकाला था, इस फंदे को हम फिर से ऐसे स्लिप कर लेंगे इन दोनों को ही, जो हमने धागा निकाला था उसको भी, और इसके ऊपर से अब हमने फिर से एक बार ऐसे एक फंदा डालना है ऊपर से ऐसे करके, जैसे हम जाली डालते हैं, और फिर से तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे। ये डिज़ाइन की दूसरी रो है, यहाँ पर तीन फंदे उल्टे हो गए। अब धागे को अपनी तरफ ही रखना है और वो जो फंदा स्लिप किया है उसको फिर से स्लिप करेंगे और जो उसके साथ हमने धागा लपेटा था उसको भी स्लिप करेंगे। तो ये धागा जो है हमने फिर से ऐसे लपेट देना है उसके ऊपर से।
अब तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, एक, दो और ये तीन।
अब फिर से हमारा वो फंदा आ गया जिसको हमने स्लिप किया था, तो दोबारा हम यहाँ पे स्लिप करेंगे, यहाँ पर इसको ऐसे फिर से लपेटेंगे और तीन फंदे उल्टे बुनेंगे। ये तीन फंदे उल्टे हो गए। फिर धागा वही वाला फंदा आ गया, उसको ऐसे उतारेंगे और यहाँ पर ऐसे धागे को लपेट देंगे इसके ऊपर से। अब तीन फंदे फिर से लास्ट में हमारे, इनको हम फिर से ऐसे बुन लेंगे उल्टा। अब आ जाते हैं इसकी उल्टी साइड पे, इसकी रॉन्ग साइड पे और यहाँ पर इसकी थर्ड रो पे। तो यहाँ पर देखिए इस फंदे को हम इस तरह से स्लिप करेंगे पहले फंदे को और दो फंदे सीधे बुनेंगे। यहाँ पर दो फंदे हमने सीधे बुन लिए। अब धागे को हमने अपनी तरफ करना है, ऐसे धागे को अपनी तरफ किया। अब ये जो हमने तीन फंदे ये हो गए थे ना हमारे, जिसको हम अभी तक स्लिप कर रहे थे, इस फंदे में से हमने एक फंदे में से तीन फंदे बनाने हैं। तो देखिए किस तरीके से ये एक ऐसे बुना। अभी हमने इसको छोड़ना नहीं है, ड्रॉप नहीं करना, सिलाई से नहीं उतारना है। एक हो गया, उसके बाद इसको ऐसे सिलाई से लपेटना है ऊपर से और फिर एक फंदा यहाँ पे, ये दो हो गए ना और ये तीन हो गए। तो यहाँ पर हमने इसके बना लिए, ये एक के बना लिए तीन फंदे, ये देखिए, ठीक है। उसके बाद धागे को पीछे करेंगे और ये तीन फंदे सीधे बुनेंगे, एक दो तीन। तो ये हमारे सीधे ही चल रहे हैं, इनको हमने सीधे ही बुनना है। इधर को धागा अपनी तरफ को किया। अब ये फिर से वो स्लिप किया हुआ फंदा है, इसमें से हमने तीन बनाने हैं। तो ये एक इस तरीके से सिलाई के ऊपर से ऐसे लपेटा, फिर इसके अंदर से दोबारा ऐसे किया, तो ये एक फंदा और बना लिया। यहाँ पर हो गए हमारे ये तीन फंदे, ये देखिए। फिर धागे को पीछे किया और यहाँ पर तीन फंदे सीधे बुन लिए, ये तीन फंदे सीधे हो। अब धागे को अपनी तरफ किया, फिर वो स्लिप किया हुआ फंदे में से तीन बनाने हैं, तो एक, एक लपेट लिया हमने, फिर से उसके अंदर से सिलाई डाली और ऐसे इसको अब हमने उतार दिया और एक के बन गए तीन। फिर धागे को पीछे किया, तीन फंदे सीधे। बहुत सिंपल है फ्रेंड्स ये और बहुत ही जल्दी बन जाती है और देखने में भी बहुत अच्छी लगती है। छोटी छोटी बूटी है, आप इसको बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए फिर से स्लिप किया हुआ फंदा, इसमें से हमने एक बनाया, धागे को ऐसे लपेटा, फिर से एक फंदा और बनाया उल्टा बुनते हुए, ठीक है। अब धागे को पीछे किया, एक तीन फंदे यहाँ पर लास्ट में हमारे ये सीधे, इनको हमने सीधा बुन लिया। अब ये डिज़ाइन की तीन सिलाइयाँ यहाँ पे ख़त्म हो गई हमारी। अब हम आ जाते हैं इसकी सीधी साइड पे और इसकी चौथी सिलाई पे। अब देखिए इसकी फोर्थ रो कैसे बुननी है। इस धागे पहले फंदे को स्लिप किया, उसके बाद एक फंदा हमने यहाँ पे उल्टा बुना। पहले हम यहाँ पे तीन बुन रहे थे ना उल्टे फंदे, अब धागे को पीछे किया हमने और यहाँ पर देखिए ये जो हमारे तीन फंदे हैं ना फ्रेंड्स, तीन फंदे हैं, इनमें से ये जो उल्टा फंदा है और इसका तीन वाला एक फंदे को हम ऐसे पकड़ेंगे, धागे को पीछे रखेंगे और इनको सीधा बुन लेंगे। एक फंदा बीच में सीधा बुनेंगे इस तरीके से। अब अगले उल्टे फंदे के साथ ये वाला जो है इसको हमने ऐसे बैक लूप से इनको हमने दो का एक कर देना यहाँ, ठीक है। उसका धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे किया, ये आगे तीन में से एक को पकड़ा, इस तरह से उल्टे फंदे के साथ इन दोनों का एक कर दिया और यहाँ पर एक फंदा सीधा बुना और ये वाला एक बच गया तीन में से, तो इसको दूसरे उल्टे फंदे के साथ इधर को इस तरह से बैक लूप से यहाँ पर इसका भी एक बना दिया। तो उसके बाद एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे, यहाँ पर ये इस तरीके से दो, दो का एक किया, बीच, बीच वाले फंदे को अकेला बुनेंगे सीधा और धागा पीछे ही रखेंगे। अब इन दोनों को हम यहाँ पे कर देंगे एक। ये देखिए धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, फिर धागा पीछे। अब तीन में से ये दो फंदे जो है ना, जो हमारे तीन फंदे होते हैं ना, एक हमने इसके साथ खटा दिया यहाँ पे, एक को हमने अकेला उल्टा बुन लिया, अब एक बचा उसको हमने ये जो तीन है इनके साथ हमने ऐसे बुन लेना है यहाँ पर। उसके बाद एक फंदा सीधा, फिर ये एक बच गया आगे, इसको अगले उल्टे फंदे के साथ इस तरीके से कटा देना है। एक फंदा ये लास्ट में दो बच के इनको दोनों को उल्टा बुन लेना।
इस तरीके से। तो ऐसे आपका डिज़ाइन ये आएगा। लेकिन जब बुनते चले जाएँगे ना ऊपर तक तो बहुत अच्छे से आ जाएगा। अब मैं एक बार फिर से फ़र्स्ट रो आपके साथ बना के दिखाती हूँ। अब हम उल्टी साइड पे आ गए हैं और इसको हमने देखिए फिर वही पहला फंदा स्लिप किया, या आप इसको बुन भी सकते हैं। ये तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ़, इस फंदे को हमने ऐसे उतारना है और इसके ऊपर ये अगले, ये जो है इसको अपनी तरफ़ ही रखना है। आगे तीन फंदे फिर से सीधे, दो, ये तीन, ये देखिए ऐसे घुमा दिया ना। फिर धागे को अपनी तरफ़ करना है, ये फंदा हमने उतार लिया। अब फिर तीन फंदे सीधे, धागे को ऊपर से क्रॉस करते हुए तीन फंदे सीधे, फिर धागे को अपनी तरफ़ किया, एक फंदे को उतार लिया, आगे तीन फंदे फिर से सीधे, दो और ये तीन। फिर धागे को अपनी तरफ़ किया, एक फंदे को उतार लिया, आगे तीन फंदे फिर से हमने सीधे। तो धागा अपनी तरफ़ करने के बाद जो फंदा स्लिप करना है उसके ऊपर से आपने यहाँ पे निकालना है। उसके बाद फिर हम यहाँ पर देखिए इस तरीके से बनाएँगे। जो हम जैसे सेकंड रो बनाई थी सेम वही सेकंड रो यहाँ पे रिपीट करेंगे। ये दो फंदे हमारे यहाँ पे उल, तीन फंदे यहाँ पे उल्टे, धागे को अपनी तरफ़ रखना है और ये जो दो दो फंदे हैं इनको ऐसे उतार लेना है, इनको फिर से स्लिप कर लेना है और इसके ऊपर हमने ऐसे उतार लेना है, फिर तीन फंदे आगे सीधे। तो इसके बाद जो फंदे को हमने स्लिप किया था ना, इसके ऊपर हमने दो बार लपेट लिया, फिर हम इसको उतारेंगे और एक बार और ऐसे लपेट देंगे धागा उस आ, स्लिप किए हुए फंदे के ऊपर। आगे तीन फंदे उल्टे, फिर इन दोनों को ऐसे स्लिप किया, फिर एक बार और धागा लपेट लिया, इसके ऊपर आगे तीन फंदे फिर से सीधे, फिर इन दोनों को ऐसे उतार लिया, धागे को ऐसे लपेट लिया और आगे तीन फंदे हमारे ऐसे उल्टे। तो इस तरह से आप ये बनाएँ कि ये तीन फंदे यहाँ पे हमने सीधे बुने, उसके बाद धागा अपनी तरफ़ किया। ये जो तीन फंदे बना लिए थे ना, दो बार धागा लपेटा था स्लिप किए हुए फंदे के ऊपर, इसको हमने अब तीन फंदे इसमें से बनाने हैं। तो एक बन गया, उसके बाद धागे को ऐसे लपेटा, फिर से उसके ऊपर से हमने एक फंदा और बना लिया, तीन फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ को करेंगे, जो फंदा स्लिप कर रहे थे उसको उल्टा बुनना है और उसके अंदर से तीन फंदे हमने बना लेने हैं। तो एक बन गया, एक को जाले जैसे डाल के हमने एक और उसमें से बना दिया और उनको ड्रॉप कर दिया। इस तरीके से तीन फंदे हो गए। फिर धागा पीछे करेंगे, तीन का ये तीन फंदे हैं, इनको सीधा बुनेंगे। फिर धागा अपनी तरफ, ये जो लपेटा हुआ था इसको फिर से हम तीन फंदे इसमें से बना लेंगे। तो देखिए एक बन गया, एक को हमने फिर से ऐसे लपेटा और एक फंदा इसमें से और ऐसे बना लिया। फिर धागा पीछे, तीन सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, इसके बीच में से हमने तीन फंदे बना लेने हैं जिसको हम स्लिप कर रहे थे, तीन बन गए। फिर धागा पीछे, अब यहाँ पर तीन सीधे फंदे हैं, इनको इस तरह से सीधा बना लिया। अब ये सी, सीधी साइड पे आ जाते हैं। तो सीधी साइड पे देखिए हमने कैसे बनाना है इसको फिर से, वही हम लास्ट हमारी सिलाई है अब ये। तो मैं ये दोबारा इसलिए बता रही हूँ फ्रेंड्स कि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। यहाँ पे ये दो सीधे फंदे हो गए, धागा पीछे किया। अब ये देखिए तीन फंदे थे, इन तीनों का एक जो है ना इसको हमने ऐसे पकड़ना है और इनको सीधा बुन लेना है। एक फंदा सेंटर वाला इसको हम सीधा बुनेंगे, उसके बाद एक लास्ट वाला जो फंदा है इसको अगले सीधे वाले फंदे के साथ इस तरीके से बुन देंगे। तो यहाँ पे तीनों फंदे इसमें एडजस्ट हो गए। उसके बाद धागा अपनी तरफ किया, एक फंदा उल्टा बुना, धागा पीछे किया। उसके बाद यहाँ पे देखिए उल्टे फंदे के साथ उसको हमने ऐसे बुन लिया और एक फंदा सीधा, ये लास्ट में तीन फंद, दो फंदे फिर से हमने लास्ट वाले फंदे के साथ बुन लिए। तो इसी तरह से हमने इसको सारे को बुनते जाना है। अब फिर से धागा अपनी तरफ को किया, एक फंदा उल्टा बुना, उसका धागा पीछे किया। अब ये देखिए तीन है ना, तीनों का जो ये उल्टे फंदे के साथ एक को ऐसे कर दिया, सीधा बुन दिया। उसका सिंगल फंदे को सीधा बुना बीच वाले को, उसके बाद इन दोनों को फिर हम एक साथ ऐसे बुन लेंगे। फिर एक फंदा उल्टा बुना, धागा पीछे किया। अब यहाँ पे जो तीन फंदे हैं इनको हमने इस उल्टे फंदे के साथ एक को बुन देना है ऐसे करके, और एक फंदा सीधा बुनना है सिंगल। अब ये वाला जो है इसको इसके साथ बुन देना है जो अगला उल्टा वाला फंदा है। तो ऐसे हमारा डिज़ाइन बन जाता है। उसके बाद धागा ऐसे अपनी तरफ को करके दो फंदे उल्टे बना लिए यहाँ पे। तो ये फ्रेंड्स हमारी वैसे ये चार सिलाइयों का ही डिज़ाइन है, मैंने यहाँ पे आपको दो बार बना के दिखा दिया। और जैसे आप बनाते चले जाएंगे ना तो ये डिज़ाइन जो है ना आपका देखिए इस तरीके से बनता चला जाएगा, ऐसे इस तरह से।
तो आप इस डिज़ाइन को ज़रूर ट्राई करें फ्रेंड्स, और वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएँ। अगर वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। और मेरे चैनल पे ना बहुत सारी वीडियो हैं, बेबी सेट बन डाल रही हूँ मैं बहुत सारे, तो आप प्लीज़ उनको देखिएगा। अगर आपको पसंद आते हैं तो शेयर भी करना और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलते हैं एक और वीडियो में जल्दी ही। Thank you.